हेलो योट्टोब आज हम 1D array का सम देखेंगे python में input method से सारा जो है content को इसको input करेंगे और उसका sum देखेंगे तो सबसे पहले हम एक num array input करते हैं input num array declare कर दिये जो blank है अब क्या करेंगे तो array में जितना number of item हम इंटर करेंगे उसको declare करते हैं तो a equal to कर देते हैं int जो integer type होगा input enter number of item item को कितना number of item इसमें इंटर होगा उसको हम दे दिये अब क्या करना है तो sum निकालना है तो sum equal to zero कर देते हैं अब क्या करते हैं for loop लगाएंगे for i in range कहां तक जाएगा जब तक a होगा तब तक फिर i equal to क्या होगा तो integer type होगा int अब यहां हम input लगाएंगे तो लिखेंगे इंटर list item अब क्या करना है में sum निकालना है तो sum equal to कर देते हैं sum plus i एक एकर के add होता चल जाएगा अब हम array में उसको content को add करेंगे प्रिंट कर दिया है और यहां पर हम जोड़ देते हैं list के लिए num को print करना है अब फिर print देते हैं print sum of one d list one dimensional list is equal to देते हैं sum को print करेंगे हो गया अब इसको हम run करेंगे हम item देते हैं इसमें चार चार item add तो दे 1 11 2 और 3 देख सकते हैं 1 11 12 हो गया 12 हा 2 14 14 और 3 17 तो list sum of one d list क्या हो गया मेरा 17 और list का item जो है वो यहां पर print हो रहा है इस तरह आप किसना भी list का item आसानी से sum और print कर सकते है simple है i in range i कब तक move करेगा जब तक की a के value याने input जो करता है user उसके value के बराबर नहीं आता है तब तक i याने 0 से start होगा इसलिए 0 pocket में first item उसके बाद add होता जाएगा और i का value होगा वो sum में पहले तो 0 रहेगा और पाइथन में थैंक्स फ्रेंट प्लीज सब्सक्राइब में चैनल एंस यहर वीडियो